नमस्ते दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। मेरे चैनल पे आप अभी नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दे फटाफट से, वो भी फ्री वीडियो है, ताकि आपके काम की वीडियो आपको मिले और आप कुछ नया सीख सके। तो हर बार आपके पास नई वीडियो आपके आपको सबसे पहले मिलेगी, तो आप फटाफट से सब्सक्राइब कर दें और फ्री में वो भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें और मेरी वीडियो पे बने रहिए और मुझे सपोर्ट करें और मेरी वीडियो देखते रहिए। चलिए हम शुरू करते हैं वीडियो। तो आज मैं लेके आई हूँ bal gopal के, Laddu Gopal के कपड़े, ठंड के कपड़े। तो ये देखिए, मैंने ये ठंड के कपड़े बनाए हैं और मैंने किस चीज़ से बनाए हैं ये देखिए। मैंने ये सॉफ्ट रुमाल आता है जो मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, ये किसी भी शॉप पे जाएंगे तो आपको आसानी से मिल जाएगा और दस रुपए में सिर्फ आते हैं। और दस रुपए में मैंने दस रुपए में मैंने अच्छे से बना लिए हैं ठंड के कपड़े और टोपे के साथ बनाए हैं मैंने। तो मैंने हुडी वाली ड्रेस भी बनाई है, आप देखिए इसमें। तो इस तरीके का एक रुमाल आप ले लीजिए बाज़ार से, दस रुपये में ही आएगा, ज़्यादा महंगा नहीं है। और ये देखिए, अब मैंने क्या किया, उसको मैंने कट करा, फोल्ड करा। ये देखिए आप, मैंने ये फोल्ड करा दोनों तरफ से रुमाल को, और ये ये फोल्ड करके और मैंने कैंची से काट लिया है, दोनों हिस्सों में आधा आधा कर लिया है मैंने फोल्ड करके। तो ये देख सकते हैं आप। और ये मैंने फिर फिर उसके बाद क्या करा मैंने, फिर फिर जो लंबा हिस्सा जो रहता निकलता है, जो हमने कट करा फोल्ड करके, तो वो लंबा वाला हिस्सा हो, हो जाता है। तब उस लंबे वाले हिस्से में से भी हमें हमने क्या करा, उसमें से भी चौकोर कर लिया है, कम आधा उसको भी कर लिया है। और ये फिर चौकोर इस तरीके से का लेके और ये मैंने ये गला बनाया है। तो इस गले में हम अटैच करेंगे। अभी देखिएगा आप, हम टोप वाला बना रहे हैं गरम गरम कपड़े, तो आप देखिए। तो इस तरीके का एक होल कर लीजिए, आप गोल कर सकते हैं, चौकोर भी कर सकते हैं। ये मैंने चौकोर करा है, गोल भी कर सकते हैं आपके हिसाब से। देख ये देखिए। और अब हम क्या करेंगे, अब हमें टोपा बनाना है। तो अब हम टोपे के लिए इसे फोल्ड कर रहे हैं। ये देखिए, जो वो टुकड़ा जो बचा था ना हमारा, जो हमने आधा कट करा, फिर आधे के बाद और कट करा, फिर और कट करा हमने आधा, तो आधे में हमने वो पोशाक बनाई और आधा अब ऊपर का हम टोपा बना रहे हैं। तो ये टोपे का हिस्सा है, आप अच्छे से ध्यान में दे लीजिए। वो गले का हिस्सा था, वो उसकी उसका नीचे का वो पोशाक है और ये ऊपर का टोपा है। तो ये ध्यान दे लीजिए, वो चोली है।
और ये टोपा है। तो मेरी सुई देख रहे हैं आप, तो मैंने इसको इस तरीके से वो वो उसको फोल्ड करके और फिर इस तरीके से सुई से मैंने सील लिया इतना हिस्सा, सीधी लंबी सिलाई लगा ली है। और ये अब देखिए ये टोपा भी मैंने वो अटैच कर दिया है। तो ये हुडी वाला मैंने ड्रेस बनाई है ठंड की बा, bal gopal की। जो जो छेद आपको मैंने बताया था ना चौकर कपड़े पे, वो गला है, गला है, गले के साथ में ये, तो ये गले के साथ मैंने अटैच करा है। पीछे के हिस्से के से पीछे के साइड का जो अपना गर्दन रहती है ना, पीछे के साइड के हिस्से से पीछे वाले हिस्से में अटैच करना है। और पूरा नहीं करना है, पूरा गला छोड़ना है। ये ध्यान रखिए कि गला नहीं सिलाना चाहिए, पूरा गला नहीं सिलना चाहिए, सिर्फ कपड़ा ही कपड़ा सिलना है। पैक मत कर दीजिए आप, अगर पैक कर देंगे आप तो पहनाएंगे कैसे bal gopal को, इसलिए पैक नहीं करिएगा। सिर्फ ये नीचे की जो नीचे की जो पोशाक है और ये टॉप का हिस्सा है जो, बस इतना ही अटैच करना है। आधा वो भी टॉप को, आधा टॉप को करना है, आधा टॉप का हिस्सा वही बस कपड़े में सिलना है, ताकि हम पहनाने के लिए हम उनको पहनाएंगे तो उनका चेहरा तो हमें दिखना चाहिए ना, पूरा चेहरा थोड़ी ढकना है उनका, सिर्फ सर ढकना है और कान ढकना है। तो इस तरीके से आप देखिए ये बन गए हमारा, ये हुडी हुडी ड्रेस बन गई। और मैं बताती हूँ कि मैंने एक रुमाल में मैंने कितने कपड़े बनाए। मैंने चार पाँच पाँच चीज़ें मैंने बना ली है एक एक रुमाल से। तो आप ये देखिए ये हुडी ड्रेस तो ये आपकी कंप्लीट हो गई है। अब आगे देखिए कितनी सारी मैंने ड्रेसें बनाई हैं। तो ये मैंने देखिए आप, तो मैंने कितने यूज़ में ले ली ये चीज़ें, एक रुमाल से मुझे ये इतना बना है। तो आप ये देख लीजिए, एक हुडी वाली ड्रेस बन गई है और एक केप वाली ड्रेस बन गई है। ये देखिए एक हुडी ड्रेस और एक केप वाली ड्रेस। और ये देखिए ये गणेश जी की भी बन गई। ये बड़े bal gopal की है हुडी वाली और ये छोटे bal gopal के लिए बनाई है मैंने टोपे वाली। और ये है तो गणेश जी की है छोटी वाली। ये ये गणे ये गणेश जी की आप देख रहे हैं, ये लंबी में की। और ये दुपट्टा हैगा एक, ये आप देख रहे हैंगे ये छोटा सा ये दुपट्टा है, क्योंकि राधा कृष्ण क्या है कि साथ में है, वो चिपके हुए हैं ना, तो इसलिए हम तो उनके कपड़े बनाने में थोड़ी प्रॉब्लम आती है कि ऊपर का हिस्सा नहीं बना, ऊपर का कपड़े नहीं बना पाते उनके ठीक से, क्योंकि वो चिपके हुए उनके ऊपर से वो है डिजाइन।
ये दुपट्टा बनाया ठंड का उनके लिए। और फिर और मेरे पास और थोड़ा सा कपड़ा बच गया था, तो सोचा मैंने कि अब इसको फेंकने से क्या मतलब, इसलिए मैंने उनका तकिया मैंने है ना तकिए में ऊपर का कवर चढ़ा दिया मैंने। ये चौकोर वाला ये देख रहे हैं ना आप दुपट्टे के पास में, तो ये छोटा सा तकिया बना दिया मैंने और चौकोर उनको कवर चढ़ा दिया। तो ये अच्छा लग रहा है ना, देखिए पूरा एक जैसा सेट हो गया, एक जैसा हो गया ना सब। तो ये ड्रेस भी बनाई है और ये एक तकिया भी बनाया है, और भी ये मैं आगे वीडियो नई वीडियो लाती रहूँगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे फटाफट से। Bye bye.